अगर आप मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं मुझे पहले से फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि मुझे इस्टोरिकल प्लेसे वीजीट करना उन्हें देखना कितना ज्यादा पसंद है एक बार फिर से मैं वही देखने आ गया हूं तो वेलकम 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 वेक पर चैनल गाइज तो कैसे आप सब लोग उमीद करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे आज मैं कहां हूं यह अलग एंगल से बताते यार एंगल तो चेंज हो गया न और वह आपको दिख भी रहा होगा कि मैं आज कहा हूं आज मैं आज मैं आया हूं बिश्व का सबसे बड़ा बौध अस्टूप आपको भी दिखाते हैं तो पहले बात थोड़ा केसरिया का कर लेते हैं केसरिया बिहार इस्टेट और यहां एक डिस्टिक है पुर्वी चंपारन और इसका एक सहर है केसरिया और केसरिया में है अपना यह यह अस्टूप यहां पे क्यों के शरिया में क्यों यह आप सोच रहे होंगे तो मैं आपको बताता हूँ जब महात्मा बुद्ध बैशाली से कुशी नगर अपने महा परिनिर्वान के लिए जा रहे थे तब उन्होंने यहां पे एक रात बिताई थी और अपने विक्षू को अपना विक्षा पात्र दान में दिया था अब महात्मा बुद्ध आये और उनके विक्षू उन्हें यहां से जाने दे ऐसा हो सकता है क्या उनके विक्षू उन्हें यहां पे रोकने का पूरा प्रयास किया था तो महात्मा बुद्ध ने यहां पे कित्रिम बार धूत प तो 104 feet ऊचा है यह अस्तूप इंडोनेसिया का सबसे फेमस बोरो वदूर अस्तूप ऐना उसका भी हाइट 103 feet है और यह 104 feet उससे भी ऊचा है यह अस्तूप ना सिक्स फ्लोर का है और सिक्स फ्लोर में आप देखोगे नीचे और सबसे उपर के अगर फ्लोर को छोड़ दो तो बाकी हर एक फ्लोर में एक ब्रैकेट जैसा रूम बना हुआ है और उस रूम के अंदर महात्मा बुद्ध का स्टैचू लगा हुआ है उनके द्यान के मुद्रा का अलग-अलग स्टैचू लगा हुआ है और इससे जुड़ा एक इंट्रेस्टिंग बात में आपको बताता हूँ इस अस्तूप का मैंने फोटो जो देखा था उसमें वह मुझे मुझे दिख रहा था बट मैं जब अभी आया था वह स्टूप के नीच कि अभी पूरा वो यह तो पुराना है ना खुदाई में मिला रमुटियां लगभग तूटी ही हुई है और यह अस्तूप न अभी तक पूरा खुदाई हुआ नहीं है यह इधर का फ्रंट तरब से है आगे से ऐसा है पीछे अभी भी बाकी है खुदाई होना और इसके र रूप में जब होगा तो और ज्यादा खुद्शूत लगेगा और केसरिया में चुकी महात्मा बुद्ध यहां से बैसाली से कुसी नगर जाते समय यहां पर ठहरे थे यह उनके लिए एक महतुपूर्ण बहुत इंपॉर्टेंट उनके लाइफ का एक प्लेस बन जाता है तो यहां एज अस्मरन एज मेमोरेबल शमराट अशोक ने इस अस्तूप का निरमान करवाया था और यह बिस्व का सबसे बड़ा अस्तूप है और इस अस्तूप का जो यह पूरा एडिया है यह लगभग 23 एकर का है अभी आप सोचो यह पूरी तरीके से अभी इसकी एक बात मैं आपको बताओं जब तक इस अस्तूप की खुदाई नहीं हुई थी न तो यहां के लोग इसे प्राचीन काल का भगवान सिव का मंदिर माना करते थे कि यहां एक मंदीर है इस कैंपस में आओगे तो उस तरफ एक मंदीर भी है अभी भी है वहां पे एक मंदीर है और अगर यहां फिजीट करने का प्लान कर रहे है और आप बिहार से हो फिर टो आप बाइट भी या या सकते हो यहां पर यह इस वस्तूब का पीछे का हिस्स्ता है यहां से आप देख पा रहे होंगे कि अभी इसकी खुदाई होनी बाकी है और यहां की जो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है मैं आपको बता दू कि यहां आने के लिए भी कोई शुलक नहीं लिया था मतलब अभी इसका इंट्रेंस फ्री है कोई टिकट अभी नहीं लगते है तो चलो आज के लिए इसके सरीया अस्तूप वाले वीडियो को यहीं प पसंद आएगा छोटी सी जानिकारी थी यहां की अस्तूप कि यह बहुत ज़्यादा भी डेवलप नहीं है इसलिए छोटा सा जानिकारी जो मैंने आभी आपको दिया तो उमीद करता हूं यह आपको पसंद आएगा पसंद आया तो भई पते ही क्या करना है लाइक कर लेना शेयर कर देना चैनल पर नए हो पुड़ाने और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना